माफिया अतीक एमत की आज कोट में पेशी नहीं होगी ये बड़ा अपडेट तो समय से नहीं पहुचने के चलते आज CGM कोट में पेश नहीं किया जाएगा अतीक को ये बड़ी जानकारी नैनी सेंट्रल जेल में माफिया अतीक और उसके भाई अश्रफ को रखा जाएगा तो ये बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे दे अभी तक भी प्रयागराज नहीं पहुचा है अतीक का काफिला लेकिन समय से नहीं पहुचने के चलते आज पेशी नहीं हो अतीक और अश्रफ को जेल भेजा जाएगा नैनी सेंट्रल जेल में ही रखा जाएगा ये बड़ा अपडेट आपको बता दें क्योंकि माना जाना था कि आज कोट में पेशी होगी और जैसे ही रिमान के लिए वक्त बढ़ेगा पूछताच का सिलसला आज से ही शुरू हो जाएगा डेर सो सवालों की लिस्ट तैयार की गई थी पुलिस की तरफ से लेकिन सीजेम कोट में आज पेशी नहीं होगी काफिला समय से नहीं पहुच पाएगा जैल से प्लानिंग करिया थी? प्लानिंग में शामिल थे क्या आप? जाहिस्ता ने फोन किया था आपको जैल में बताया था पुरे कांट के बारे में अरे वो निर्दोज घरेलो महिला है उसको आप लोग क्यों बोची थी? अर असद ने हत्या कांट को अंजान दिया कहा है कोई जानकारी है आपको? जैल में मुझे जानकारी है अपको जैल में बुझे इत्ती जानकारी है उसके तो बुलवाया था खाल और गाल, को तो कहसो हूए है घाल ओ हंस्टीस, वयर यार मैं ज्येल में उह हूँ, कहा हूँ, सिज lleva हूँ मड़र के बाद पोन किया था गष्ड शाहिष्ट स्ब्समें तुम्हें ज्येल में अदिक पोन किया था कुम्हें जेल में जेल में बें ये में cnews